हाय दोस्तों, मैं हूं Siraj और आप लोगों का स्वागत है मेरे चैनल SIRAJ TECH SOLUTION में। आज इस ट्यूटोरियल में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Python का Break और continue स्टेटमेंट को लेकर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। देखते हैं ब्रेक स्टेटमेंट है क्या और continue स्टेटमेंट है क्या और कैसे इसको हम लोग python programming में यूज कर सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन क्या है, what is the use of break and continue in Python. क्या यूज है ब्रेक और continue का Python में? In Python break and continue statement can alter the flow of a normal loop. Python में ब्रेक और continue स्टेटमेंट क्या करता है, नॉर्मल लूप का जो फ्लो होता है उसको चेंज कर देता है। Loop iterate over a block of code until the text expression is false. Loop तब तक इटरेट होता है ब्लॉक ऑफ कोड में जब तक टेक्स्ट एक्सप्रेशन फॉल्स नहीं होता है। But sometime we use to terminate the current iteration और even the whole loop without checking the text expression. Sometime means कुछ कुछ टाइम में हम लोग को क्या करना पड़ता है, मान लीजिए अगर कोई एक लूप इटरेट हो रहा है तो बीच में हम लोग को कोई एक इटरेशन एलिमिनेट करना है, उस टाइम हम लोग इसको यूज कर सकते हैं। और या हम लोग को लूप से टर्मिनेट होना है तो उस टाइम भी हम लोग यूज कर सकते हैं। तो पहले क्या है, break statement. Python break statement. The break statement terminate the loop containing it. Break statement use होता है लूप से टर्मिनेट होने के लिए। नेक्स्ट क्या है, if the break statement is inside a nested loop the break statement will terminate the inner most loop. अगर नेस्टेड लूप में हम लोग ब्रेक स्टेटमेंट को यूज करेंगे तो वो क्या करेगा, इनर मोस्ट में जो लूप है उसको ही टर्मिनेट करेगा। सिंटेक्स क्या है, सिर्फ हम लोग को ब्रेक लिखना है। नेक्स्ट क्या है, flow chart of break means break statement कैसे काम करता है। लूप में पहले एंटर करता है, test expression of the loop check करता है, अगर ट्रू होता है तो ब्रेक, ब्रेक हो गया तो येस होके एग्जिट हो जाएगा लूप से। अगर ब्रेक नहीं हुआ तो क्या करेगा, रिमेनिंग ऑफ द लूप में जाएगा, then again test expression check करेगा, अगर फॉल्स हुआ तो डायरेक्ट एग्जिट हो जाएगा लूप से। ये किसमें किसमें यूज करते हैं हम लोग, तो working of break statement for loop and while loop shown below. कैसे यूज करते हैं देख लीजिए। फॉर वैर इन सीक्वेंस दिए, इफ कंडीशन दिए एक, then break statement. While loop का जगह भी while test then expression colon दे के इंडेंटेशन, इफ कंडीशन कोलन दे के इंडेंटेशन देन ब्रेक, ऐसे यूज कर सकते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्या है Python में continue statement. The continue statement is use to skip the rest of the code inside a loop for the current iteration only. Loop does not terminate but continue on with the next iteration. मतलब हम जो बात बोले कि हम लोग अगर चाहते हैं कि जो प्रेजेंट इटरेशन चल रहा है उसको हम लोग एलिमिनेट करके नेक्स्ट इटरेशन में जाना चाहते हैं, मीन्स स्किप करना चाहते हैं एक इटरेशन को, उसके लिए हम लोग continue स्टेटमेंट यूज करते हैं। तो उसके लिए सिर्फ कंटिन्यू लिखना पड़ता है। फ्लो चार्ट का हम लोग देख लेंगे।
कि कैसे काम करता है। लूप में पहले इंटर होता है, टेस्ट एक्सप्रेशन चेक करता है, फॉल्स होता है तो एग्जिट हो जाता है लूप से। अगर टेस्ट एक्सप्रेशन ट्रू है तो कंटिन्यू में जाता है, अगर कंटिन्यू हुआ मीन्स एक वो स्किप किया देन यस, देन फिर से गया। अगर स्किप हो गया लास्ट इटरेशन आ गया तो इसमें आ जाएगा, फिर चेक करेगा, फॉल्स हो गया तो एग्जिट हो जाएगा लूप से। इसका भी दिया हुआ है नीचे कि कैसे हम लोग इसको प्रोग्रामिंग में यूज़ कर सकते हैं, for var in sequence then if condition then continue, while में भी सेम टाइप का ऐसे। तो हम लोग अभी जुपिटर नोटबुक ओपन करके कुछ प्रोग्रामिंग करके इसका यूज़ देखेंगे कि कैसे ये काम होता है। तो चलिए जुपिटर नोटबुक ओपन कर लेते हैं। पहले हम लोग ब्रेक स्टेटमेंट के लिए प्रोग्रामिंग करेंगे। For var in double quotation में देंगे string, for var in string, colon दे के indentation, then if condition, if var equal to equal to double quotation में आई, कोलन दे के इंडेंटेशन, देन एंटर। अभी ब्रेक स्टेटमेंट यूज करेंगे, ब्रेक देन एंटर, एंटर देने के बाद थोड़ा सा बैक जाएंगे, बैक जाने के बाद प्रिंट क्या करेगा, वैर को प्रिंट करेगा, वैर प्रिंट किया, देन एंटर करके लास्ट में एक प्रिंट स्टेटमेंट देंगे, simply print the end, double quotation में देंगे द एंड, देन इसको रन करेंगे। रन करने से क्या आया देखिए, एस टी आर, उसका बाद द एंड आ गया। तो हम लोग जब डिस्कस कर रहे थे थ्योरी तभी बताए थे कि ब्रेक स्टेटमेंट क्या करता है, लूप से टर्मिनेट कर जाता है। यहाँ पे हम लोग पहले क्या किए, for var in string, var in string दिए, if var equal to equal to I तब ब्रेक हो जाएगा। तो एस टी आर नेक्स्ट में आई है तो इस जगह वो टर्मिनेट हो गया है और नेक्स्ट जो प्रिंट स्टेटमेंट दिए थे वो प्रिंट हो गया। अब नेक्स्ट प्रोग्रामिंग करेंगे हम लोग continue स्टेटमेंट को लेकर। तो पहले हम लोग क्या लिखेंगे, for var in double quotation में सेम प्रोग्राम ही लिख रहे हैं हम लोग, string for var in string, colon देके इंडेंटेशन, देन यहाँ पे एक if condition, if var equal to equal to double quotation में आई, देन एंटर देंगे। एंटर देने के बाद, सॉरी एंटर देने से पहले कोलन देके इंडेंटेशन देना है क्योंकि हम लोग यहाँ पे इफ कंडीशन यूज किए तो उसका अंडर में देना है हम लोग को continue स्टेटमेंट, continue continue दे दिए, देन एंटर बैक जाना है, प्रिंट स्टेटमेंट क्या देंगे हम लोग, मीन्स वैर को प्रिंट करवाएंगे, वैर, देन एंटर देके नेक्स्ट और एक सिंपली प्रिंट स्टेटमेंट दे देंगे, प्रिंट डबल क्वेश्चन में द एंड, जैसे वो दिए थे सेम टू सेम ये देंगे। देन रन करेंगे, रन करने से क्या आया यहाँ पे, एस टी आर N G the end. तो यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे सिर्फ एक इटरेशन जो प्रेजेंट इटरेशन था वो एलिमिनेट हो गया, मीन्स स्किप हो गया, उसका बाद बाकी वो कंटिन्यू किया और एंड हो गया। पहले ब्रेक स्टेटमेंट में क्या हुआ, ब्रेक स्टेटमेंट में ये लूप से टर्मिनेट हो गया। आई जब फेच हुआ स्ट्रिंग से आई, तब वो लूप से टर्मिनेट हो गया। और continue स्टेटमेंट में क्या हो रहा है, continue स्टेटमेंट में आई जब फेच किया तब उसको स्किप किया, बाकी जो है वो इटरेशन कंप्लीट करके जो प्रिंट स्टेटमेंट था उसको प्रिंट किया। तो हम लोग देख लिए कि कैसे हम लोग Python programming में ब्रेक और continue स्टेटमेंट यूज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं एक नया वीडियो लेकर। अगर मेरा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो please like, comment, share and subscribe, hit the bell icon and get the latest video update.